नमस्कार दोस्तों, ज्योग्राफी में स्वागत है। आइए देखते हैं अत्यधिक महत्वपूर्ण चर्चा में रहने वाले GK/GS। दोस्तों, यदि वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। आइए सबसे पहले देख लेते हैं Opec के बारे में। पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन Opec, ये क्योंकि चर्चा में अभी देख रहे हैं कोरोना वायरस के कारण जो है तेल का जो है उत्पादन और उसकी जो है तेल की कीमत भी कम हो गई है। तो सबसे पहले देख लेते हैं Opec के बारे में। आइए देखते हैं Opec. Opec का पूरा नाम है organisations of petroleums exporting countries, OPEC. OPEC के बारे में छोटी सी बात यह है कि Opec एक अस्थायी अंतर सरकारी संगठन है, यानी तेल उत्पादक देशों का एक संगठन है। जो तेल निर्यातक उत्पादक देश हैं उनका एक संगठन है। इस संगठन के माध्यम से रेट तय की जाती है। इसकी स्थापना वर्ष 1960 में इराक में आयोजित बगदाद सम्मेलन के दौरान की गई थी। कब की गई थी? 1960 में इराक में आयोजित बगदाद सम्मेलन के दौरान की गई थी। तीसरा का पॉइंट है, इस, इसमें जो है Iraq, Iran, Kuwait, Saudi Arab, Venezuela इस संगठन के पांच संस्थापक सदस्य हैं। कौन-कौन? Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arab, Venezuela, पांच इसके जो है संस्थापक सदस्य हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, Opec के अनुसार इस संगठन का उद्देश्य पेट्रोलियम उत्पादकों, उत्पादकों के लिए उचित और स्थिर कीमतों को सुरक्षित करने, उपभोक्ता राष्ट्रों को पेट्रोलियम की एक कुशल, किफ़ायती तथा नियमित आपूर्ति एवं तेल उद्योगों में निवेश करने वालों के लिए एक उचित लाभ को सुनिश्चित करने हेतु सदस्य देशों को पेट्रोलियम नीतियों को नीतियों के समन्वय और एकीकरण को बढ़ावा देता है। इसका Opec का यही उद्देश्य है। कुल मिला के कहें तो किस तरह से तेल की कीमत तय की जाए, जो इस, इस संगठन में लोग निवेश करते हैं उनको किस तरह से लाभ दिया जाए, इस पे एकीकरण को बढ़ावा, समन्वय और एकीकरण को बढ़ावा देने के लिए इसका उद्देश्य है। अगला पॉइंट ये है कि Opec के अस्तित्व में आने के बाद शुरुआत में पाँच वर्षों तक इसका मुख्यालय जिनेवा में था। हालांकि इस शुरुआती में Opec का मुख्यालय जिनेवा में था, स्विट्जरलैंड के जिनेवा में, किंतु एक सितंबर 1965 को इसका मुख्यालय ऑस्ट्रिया वियना की राजधानी ऑस्ट्रेलिया की ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में कर दिया गया। तो वर्तमान में Opec का मुख्यालय कहाँ है? वियना में है, ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रिया के वियना में है। नेक्स्ट पॉइंट, अगला ही चर्चा में रहने वाला है हैकदक्राइसिसइंडिया। एक तरह का हैकाथॉन है यह, जो है एक तकनीकी खोज से संबंध, तकनीकी समाधान से संबंधित है। इस हैकाथॉन का उद्देश्य कोरोना वायरस के लिए एक व्यवहारिक समाधान खोज और कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ाई को और मजबूत करना है। हैकदक्राइसिसइंडिया किससे संबंधित है? कोरोना वायरस से संबंधित है। नेक्स्ट पॉइंट, करुणा पहल। करुणा पहल क्या है? आईएएस, आईपीएस और आईआरएस सहित भारत की विभिन्न सिविल सेवाओं के अधिकारियों ने कोरोना वायरस महामारी के विरुद्ध सरकारी प्रयासों को अपना समर्थन, समर्थन देने के लिए करुणा नामक एक विशेष पहल का शुभारंभ किया है। तो किसने किया है? भारत के सिविल सेवकों के द्वारा जो है कोरोना वायरस महामारी के विरुद्ध सरकारी प्रयासों को समर्थन देने के लिए करुणा पहल का शुभारंभ किया गया है। करुणा एक प्रकार का विशेष सहयोगी मंच है जिसके तहत कोरोना वायरस महामारी से लड़ने के लिए सिविल सेवक, उद्योगपति और उद्योगपति, गैर सरकारी संगठन के पेशेवर और तकनीकी पेशेवरों के साथ मिलकर एक काम करेंगे। इसका यही एक मंच की तरह इसका एक उद्देश्य है। नेक्स्ट पॉइंट, वेंटिलेटर जीवंस। वेंटिलेटर जीवन जो है, जीवन वेंटिलेटर को कपूरथला रेलवे कोच फैक्ट्री द्वारा विकसित किया जा रहा है। सबसे मेन इंपॉर्टेंट है किसके द्वारा? कपूरथला रेलवे कोच फैक्ट्री के द्वारा विकसित किया जा रहा है। अगला पॉइंट है, यह भारतीय रेलवे ने देश में कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप के बीच जीवन नामक से, जीवन नाम से काफ़ी सस्ता वेंटिलेटर बनाया है। भारत में वेंटिलेटर की कमी है और लोगों की संख्या जो है कोरोना वायरस के संक्रमित लोगों की संख्या बढ़ती जा रही है, तो देश में जो है विभिन्न संगठन संस्थान जो है सस्ते वेंटिलेटर बना रहे हैं, जिसमें वेंटिलेटर जीवन का जो है कपूरथला रेलवे ने बनाया है। बीस हज़ार रेलवे कोचों को जो है इसमें बदला जा रहा है, हॉस्पिटल में बदला जा रहा है, उसमें वेंटिलेटर लगाया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है national commission for women India, राष्ट्रीय महिला आयोग के बारे में चर्चा में ये भी था। थोड़ा सा जान लेते हैं इसकी बेसिक बातें, क्योंकि एग्ज़ाम में तो हमें बेसिक बातें जानना बहुत ज़रूरी है। ये सोशल इश्यूज हैं, इस तरह के क्वेश्चन बिल्कुल आते हैं। राष्ट्रीय महिला आयोग का गठन जनवरी उन्नीस सौ बानवे राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम उन्नीस सौ नब्बे के तहत एक सांविधिक निकाय के रूप में किया गया था। ये संवैधानिक नहीं है, सांविधिक निकाय है जो संसद के अधिनियम के माध्यम से किया गया है। तो क्या है, एक सांविधिक निकाय है। राष्ट्रीय महिला आयोग एक सांविधिक निकाय, इसकी स्थापना उन्नीस सौ बानवे में की गई थी। आपको इतना ही याद रखना है। इसके माध्यम से महिलाओं की शिकायतों का निवारण उनके निवारण कर उनके सामाजिक और आर्थिक विकास को गति दी जाती है। इसका यही उद्देश्य है महिला आयोग का कि महिलाओं की शिकायतों का निवारण करके उन, उनके सामाजिक और आर्थिक विकास को गति दी जाती है।
देखा जाए तो वर्तमान में रेखा शर्मा जो हैं महिला आयोग की अध्यक्ष है। राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष कौन? रेखा शर्मा है। नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों, आज इतना ही। यदि वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें ज़रूर, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। धन्यवाद।